नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे आफिशिल उडूट चेनल जी एस भाई नियसर में है कैसे आप सब मैं आसा करता हूँ श्वस्त होंगे मस्त होंगे और अपनी तेयारी में बैस्त होंगे मित्रों यहाँ तयारी कहने का मतलब एक ही है आप सानते ही है कि ट्रेंड ग्रेजवेट टीचर आर्ट की तयारी आप सब कर रहे है तो उसके तयारी में बैस्त होंगे आज की जो यह क्लास होगी इसमें हम लोग प्रक्टिस पेपर देखेंगे क्या देखेंगे प्रक्टिस पेपर और वो भी यह प्रक्टिस पेपर जो क्रम होगा वो 33 का होगा इससे पहले 32 तक का हो चुका है और इसका रिवीजन भी आप से हो चुका है हमें उमीद है आप लोगों ने इसका रिवीजन बखुबी किया होगा और आपकी तियारी अच्छे शे चल रही होगी प्रक्टिस पेपर 33, 125 questions होंगे यहां पर आप जानते ही है समय आपको दो घंटे मिलता है प्रतेक प्रक्टिस पेपर में दो घंटे का समय होता है OMR बेश पेपर होता है तो आप्टिकल मार्क रिडर इसको रिड करता है OMR शेट पे ही गोला काला करें तो ज्यादा बढ़िया है इन 125 questions के लिए जो नमबर निर्धारन है वो 500 नमबर टीजी टी आर्ट में है ट्रेंड ग्रेजवेट टीचर आर्ट वले में है चो यूपी में है आप जानते हैं टीजी टी आर्ट में 149 पदों पर भारती है 2022 में नोटिफिकेशन निकला था और उमीद है कि पेपर हो जाएगा दो से तीन महिने के भीतर अगर पेपर की डेट निस्शित होती है तो खन्फरम हो जाएगा कब तक पेपर हो जाएगा लेकिन अगर डेट निस्चित नहीं हुई है तो उस्षे पहले आपको प्रक्टिस मारना में बहुत आवश्यक हो जाता है तो इसलिए प्रक्रप्री से कमांड करें प्रक्रbasis पर काम करें मित्रों और उसके साथ 10 का डोज जरूर स्वल्व करते रहें जो 10 का डोज रोज रात 10 बजे होता है तो 10 का डोज परड़े लेते रहें उसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए उस पर कहीं भी आपको कोता ही नहीं बरतनी है यानि थोड़ा सा भी आपको क्या नह आपको नहीं करना एं ठीक है आई यह श्टराट करते हैं पहला कोश्चिन आपकी स्क्रीन पर है पूठ रहा है राश्टी यह अधुनिक कला drewi नय दिली । में एक चेट्र सुरच् быстр है छित्र का तो जिनका जन्म केरला में होगा कहां पर केरला के किली मिनूर में जन्म होगा और जन्म की जो डेट है आप जानते हैं खूब पूशा जाता है रभी वर्मा के बारे में 29 अपरेड 1844 में होता है वही है राजारण अरभी वर्माजी भारत के पहले तेलिये चितरकार है भारत के पहले तेलिये रचनाकार है तेलिये रचनाकार है ठीक है तो सही जब आप भी के शाथ लगा लो फिर बढ़ेंगे अगले कोश्चनस की तरफ प्रस रंख्या दो आपकी स्क्रिंग के रहा आपसे क्या पूछ रहा है पूछ रहा है मित्रों उनईशो तरेशट हिस्बी में ब्रटेस इनफॉर्मेशन सर्विस ने किसे दुनिया का सर्वस्रेष्ट अठारा पच्छी चित्रकारों की एक प्रतिष्ठी सूची में सामिल कर लिया नाम दिया गिया हिम्मत साह को करपाल सिंग सेखावत को दिवकी नंदन सर्मा को या फिर पर्मानंद शोयल को मित्रों ब्रटेस इनफॉर्मेशन सर्विस उनईशो तरेशट की रिपोर्ड है उसमें अठारा पच्छी चित्रकारों में शामिल है आप जानते हैं भारतिय पच्छी चित्रकार भारतिय पच्छी चितेरा की रूप में उन्हें लोग जानते हैं चितेरा के रूप में उन्हें ख्याती प्राप्त है फ्रोफेशर अद्देवकी नंदन सर्मा सही जबाब बनेंगे तो शटी का अंसर शाप को शीकेशाथ देना होगा अगले कोश्चनस पर बढ़ते हैं अगला कोश्चनस दीन नंबर आपकी स्क्रिन पे रहा पूच रहा है बिख्यात कलाकार गुस्ताव कूरवे किस कलात्मक आंदोलन से संबन दिता अगला कोश्चनस चार नंबर आपकी स्क्रिन पे रहा पूछा जा रहा है मित्रों कि इंटिग्लस आफा टारसो जो रहास्यमाई नारी है ये मूर्ति किसन ने बनाई है इंटिग्लस आफा टारसो जो रहास्यमाई नारी है इसके मूर्तिकार हैं बलबीर सिंकट असोक परजापती का नाम दिया गिया है हिम्मत सा है या फिर रागो का नीरिया का भी नाम चिपका या गया है तो इंटीग्रलस आफ़ा टार्सो की एगर बात हो यानि रहस्य में नारी जैसी रचना की बात हो तो ऐसी मुर्थी प्रक्यात मुर्थिकार बलवीर सिंग कट के दोरा में इंटेन की गई तो सही जबाब बलवीर सिंग कट के शाहत लगाओ फिर हम लोग बढ़ते हैं अगले कोश्चंस के तरफ अगला कोश्चंस पांच नंबर आपके स्क्रिंट पर ये रहा पूछा गया मित्रों पदम भूशन नहीं कह रहा है पदम भी भूशन कह रहा है पदम भी भूशन जो दूसरा महत्पूर पुरुषकार होता है भारत रतन के बाद नंबर आता है इसका तो पदम भी भूशन पाने वाले पहले कलाकार कोन थे नाम दिया गया रवी वर्मा, शुधी रंजन, खास्तगीर, नंदलाल बूश या फिर यामनी रंजन राय मित्रों आप जानते हैं कि पदम भी भूशन, इन चारों आपसंस में पदम भी भूशन सबसे पहले किसे मिला तो आप जानते हैं कि पदम भी भूशन की बात हो रही है तो आपको माश्टर मोशाय के साथ अंसस लगाना होगा भी इस तरह इड़ अंसस बनाना होगा आगे बढ़ें, आगले कोश्चन्स पर आते हैं च्छाय नंबर कोश्चन्स आपके स्क्रण पर पूछा जारा है मित्रवाप से कि तत्व बोधनी पत्रिका तत्व बोधनी पत्रिका से कौन संबंधित था नाम दिया गया तत्व बोधनी से किस्का शंबंधित था तो आप जानते हैं देवें नाट टेगोर का शंबंधित था नाम दिया पत्रिका उसके संगरहाले में रखा हुआ है तो इसप्रेट आफ जोस उस्वरी इसप्रेट आफ वर्क या फिर काम का जोस जैसे रजिना जो धनराज भकत ने बनाई है ये कला भूंशांतिनी के तन में रखा है राष्टिय शंगरहले नई दिल्ली में रखा हुआ है या राष्टिय आधुनी कला शंगरहले नई दिल्ली में है या फिर तरण बेर नई कला संगम नई दिल्ली में है आपको बताना है इस पर टाफ वर्क मूर्थी जो काम का जोस तरसाता है धनराज भगत ने बनाया है कहां पर रखा हुआ है तो याद रखना ये नई दिल्ली में रखा हुआ है और नई दिल्ली में कौन से राष्टिये के साथ आधुनिक कला संगरहले जुड़े तो कि किस अवधी की प्रिंटिंग चित्र कला में पहली बार फूल पत्ती और पोधों को चित्रित किया गया था नाम बताना है पहली बार फूल पत्ती और पोधों को चित्रित मुगल काल में किया गया सल्तनत काल में किया गया गुपतिरा में किया गया या फिर मौरे काल में क तो आप जानते हैं मित्रों कि पहली बार फूल और उसके साथ पौधों को चितरित करने का काम सल्तनत काल में हुआ है तो सही जब आप सल्तनत काल लगा लो भी इस ता राइट अंसर्स बना लो फिर हम लोग वड़ते हैं अगले कोश्चंस की तरफ नौ नंबर कोश्चंस नाम दिया गया उतकल प्रदेश, कलिंग, उडिया या फिर उडिसा आप जानते होंगे उडिसा का प्राचिन वानी पुराना वाला नाम क्या था तो पुराना वाला नाम उतकल प्रदेश हुआ करता था उसके बाद कलिंग भी इसे कई जगे कहा गया है कलिंग भी लेकिन स प्राचिन की बात हो तो पहले इसे उत्वकल प्रृध देश कहा जाता था उत्वकल प्रदेश के बाद इसे कलिंग वाला बिल्ट कहा गया तो कलिंग में two-tую तीन राज उधरा जाते है ठीक है थोड़ी सा का प्राचिन नाम उत्वकल प्रदेश लगाओ फिर बढ़ते हैं अगले questions की तरफ, अगला questions दस नमबर आपकी स्क्रिन पे रहा, पूछा जा रहा है, क्या मिट्टी के बरतन बनाना नो पाशानकाल से सम्बंधित है, नाम दिया गिया सत्य है, अशत्य हो शकता है, अशत्य भी हो शकता है मित्टी के बरतन बनाना नौपाशाणकाल से संबंधित हो शकता है क्या बिलकुल सही है मित्टी का बरतन नौपाशाणकाल में बना ही बना है तो सही जबाब फ़स्ट के शाय T लगा लो फिर बढ़ेंगे 11 नंबर को शर्शोंष की तरफ प्रस्चिंख्या 11 कहा जा रहा है प्राचीन भारत में कर्षी का प्राचीन तम उलेख कहां से मिलता है नाम दिया गया बोरी इस्थान से इनाम गाउं से मेहरगड से या फिल गिंबुद से आपको बताना है कि प्राचीन भारत में करसी का प्राचिनता मुलेख कहां से दिखाई देता है तो वो बेल्ट होता है मेहरगड सही जबाब बी के साथ देना होगा बी इस दाराइट अंसरस लगाओ फिर बढ़ते हैं अगले कोश्चनस की तरफ 12 नंबर कोश्चनस आपकी स्क्रिंट पे पूछा गिया सिंधू इमारत कौन सी थी नाम दिया गया मोहन जुदाडो का महा जलकुंड सबसे बड़ा वाला इमारत है मोहन जुदाडो का अशनानागार है हडपा का महल है या फिर मोहन जुदाडो का अननागार है पितरों शिंधू काल की बात होती है सबसे बड़ी इमारत की बात होती है सब रोतर परदेश से शम्वंदित कलाकार हि, नाम दिया गिया दिलीप तामूली का शम्वंद है, मुकुल पवार का है, जौन डगलस का है, फिर नमेश्य कोई नहीं, पर तो नाम आपको मुकुल पमार लगाना होगा, सी इस तरह इिटरंसर बनाना होगा? चौदा नंबर कोश्चन की तरफ आएंगे पूछा गया सिंदू घाटी के समाज में कौन सा पशू शक्ती के प्रतीक के संबंधित में दर्स आया गया नाम ब्रशब का है, स्रंग का है, घूरा का है, गज का है सिंदू घाटी के समाज में कौन सा पशू शक्ति के प्रतीक से समंध रखता है तो सही जबाब ब्रशब के साथ बनेगा सही जबाब फॉस्ट के साथ बनेगा यह इस तरह आई टांसर्स बनाना पड़ेगा अगले कोश्चन्स पर आना पड़ेगा पंद्रा नंबर कोर्शन्स आपकी स्क्रिंट पे ये रहा है पूछा गया जगाई मधाई उध्धार जगाई मधाई उध्धार टेंपरा माध्य में जो प्रियाग राज संगराले प्रियाग राज में रखा है ये चिदर किषने बनाया जगाई मधाई उध्धार नाम छेतीन बाबू का है नाम अशित कुमार हालदार का है महादेवी वर्मा का है या फिर आउनी नाट टेओर का है जगाई मधाई उध्धार की एकर बात होती है मित्रों रशिना बहुत अच्छी है जो 214 में जैपुर कला बिद्धाले जैपुर कला बिद्धाले और जिनका जनजोडा साको बंगाल में हुआ हूँ 2125 में जो लखनो कला बिद्धाले के पहले भारतिय प्रिंस्पल होने का गौरो लिये विये हैं वो है आउनी बाबू के शिष्ष अशित कुमार हालधार तो सही जबाब B के साथ लगाना होगा फिर बढ़ेंगे 16 नंबर कोक्शन्स के तरफ प्रशंख्या 16 क्या कह रहा है कह रहा है मित्रों कि राश्टिय संग्रहले नई दिल्ये के प्रथम महानिर्देशक कौन थे पहले महानिर्देशक नाम दिया गिया पुपुल जैकर है ग्रेशल मार्शल है कपिला वात्सयान है फिर स्यू राम मोर्ती राश्टिय संग्रहले नई दिल्ये के पहले महानिर्देशक के रूप में आप जानते हैं ग्रेस मोरले का नाम आया है तो डाक्टर ग्रेस मोरले के साथ अंशर्ष लगाओ भी इस ता राइट अंसर्ष बनाओ अगले कोश्चन पर आते हैं यह 17 नंबर कोश्चन आपकी स्क्रिन पर पूछा गया फोल्डर यानि विग्यापन की किस रणी के अंतरगत आता है फोल्ड फोल्डर विग्यापन की कौन सी स्रणी में आता है तो फोल्डर में तुरों प्रत्यच मेल की स्रणी में आता है सी इस तराइट अंसर्ष बनता है अगला कोश्चन अठारा नंबर आपकी स्क्रिन पर ये रहा पूछा जा रहा है आपसे कि बिख्याच चितरकार राजा पारानसी में रखा हुआ है अलाहावा संग्राहले प्रियागराज में है फिर ललित कल्याक अदमी लखनों में है मित्रों आपको बताना है बिश्वा मित्रों मेनिका जो रवी वर्मा ने बनाया है बढ़ियां रचना है कहां पर रखा हुआ है तो नई दिल्ली में रखा ह नाम राष्टिया अधुनिक कला शंगरहले के साथ जुड़ा है तो सही जबाब फ़स्ट के साथ लगा लो फिर बढ़ो अगले कोश्चन्स के तरफ उनीश नंबर कोश्चन्स आपके इस रंपे ये रहा पुछा गया मंदिर और च्छाओं जो क्रेयान और जल रंग के द्वारा चितरित है ये किसने बनाया मंदिर और च्छाओं मनीश इडे का है असित हालदार का है छितीन मजूंदार का है फिर अरुन जेटली का है मंदिर और च्छाओं के अगर बात करते हैं तो सही जबाब क्या बनेगा मनीश इडे बनेगा सही जबाब मनीश इडे बनेगा मंदिर और च्छाओं अच्छी रिचना है जल रंग पे बनाई गई है अगले कोश्चन्स पे आते हैं बीस नंबर कोश्चन्स आपकी स्क्रिन पे ये रहा क्या पूछ रहा है मित्रों आप से पूछ रहा है राम गुपाल विजे वर्गिये का शुप्रशिद धचित्र कमल कन्या कमल कन्या जो कागच पे जल रंग के दोरा बनाई गई ये कहां सुरचित है पूछा जा रहा है नाम दिया गया सालार जंग संग्रहले हैदराबाद में रखा हुआ है राष्ट्य संग्रहले नई दिल्ली में रखा है अलाहावाज संग्रहले प्रयागराज में है या फिर अलवर्ड हाल संग्रहले जैपुर में है राम गोपाल विजे वर्गिये की शुप्रशिद्ध चितर है कमल कन्या तो कमल कन्या कहां पर रखा हुआ है मित्रूं जब कमल और कन्या की बात हो तो जहां पर संगम हो जहां पर संगम हो सही जबाब वही लगाईएगा तो सही जबाब प्रयागराज बनेगा अगले questions भी आओ आपका questions 21 आपकी स्क्रिन पे पूछ रहा है शत्तवी घटक के निमलखित में से किस के बारे में शमबाद और चर्चा की रूप में एक वित्ति चिट्र बनाया है तो हृत्तिवी घटक को हो या फिर शत्तवी घटक को हो किस के बारे में शम्माद और चचा की रूप में एक विरतेचित बनाया चिंता मड़ी कर के लिए राम कंकरवाईज के लिए शुमना थोर के लिए फिर मीरा मुकर जी के लिए आपको सही जबाब देना है अगर सही जबाब की बात करते हैं तो राम की इंकरवेज आंसर्स बनेंगे सीस तराइट आंसर्स लगाना होगा मित्रो वयामार सीटा प्ले रहना उसी पे गोला करना तो ज़्यादा बढ़ियां रहेगा तो जेर साथ सूरी का जो मगबरा है मित्रूम वो अश्ट भुजाकार है पहली इमारत मानी जाती है अश्ट भुजाकार तो सही जबाब शीके शाहत लगाओ अगले कोश्चन्स पर आओ 23 नमबर कोश्चन्स आपसे पूच रहा है प्रयाग रास संगराले में प्रदर्सित वेनडी संगार किसका चितर है ननलाल बोश का है रामगोपाल विजेवर्गे का शितकुमार हालधर का या फिर यामनी रंजन हराई का वेनडी संगार बहुत अच्छी रिचना है और वे 24 नमर कोश्चन्स के रा है Mansoor और मनोहर किस के मशहूर दरबारी चितरकार थे नाम दिया के है साज़ा के हैं अकबर के हैं जहांगीर के हैं फिर हमाई हो के हैं मनसूर और मनोहर केश के दरबारी चितरकार रहे हैं तो मनसूर और मनोहर की बात जैसे आये मित्रों आपको मनसूर और मनोहर मनसूर वही है जो बहुत अच्छा पच्छी चितरकार था जो बहुत अच्छा बाज पच्छी की रिचना किया है जो बहुत अच्छा नील गाई को बनाया है नील गाई को बनाया है वही है आपका मंसूर तो सही जबाब जो है आपको B के शाद देना होगा जहांगेर जिसके कल में चितरकला सुरान कल पे रही है तो B is the right answers लगाओ अगले questions पे आते हैं 25 नमर questions आप से पूछ रहा है लेवीगेटर लेवीगेटर का प्रियोग किस कारे के लिए किया जाता है नाम दिया गया प्लास्टिक खुरचने के लिए किया जाता है कास्ट खंडन उत्क्रेन के लिए किया जाता है लेवीगेटर का प्रियोग है मित्रों कैसे किया जाता है सही जबाब लेवीगेटर की ग्रेनिंग के लिए किया जाता है तो C is the right answers बनाना होगा अगले questions पे आएंगे 26 नमर questions आपकी स्क्रेन पे है पूछा जरा है मेडोना एंड चैल्ड ये मारबल माध्दे में बनाई गई है जब सास्य जबाब ड के साथ बन रहा है किस रचना के लिए मेडोना एंड चैल्ड के लिए proportions पूछा जरा है कला यतार्थ अनुकृती का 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 में तच्छे सिला विश्व विद्याल है कौन से अस्थान पेशती थे अगर एक्जेक्ट वेल्वीशन की बात होगी कौन सा अस्थान आएगा तो तच्छे सिला विश्व विद्याल है आपका पाकिस्तान बनेगा विश्व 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 गां। बिंदु है उसके अंतरगत चो प्रियोग होता है अनंतहीन प्रियोग करते हैं उस प्रियोग में रेखा का ही निर्माड होगा कोई बिंदू है बिंदू से बिंदू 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 आगे बढ़ती चली जाएगी तो ये बिंदू का सम्मू हुए एक बेंटरिन हो जाएगा वही आपकी रेखा हो जाएगी तो एक गतिहीन बिंदू के अनन्त ही न प्रियोग कोई पता नहीं है अनंद है इन फाइनाइट है वहां तक अगर प्रयोग कर लिया जाए तो रेखा का ही निर्माड होगा सही जवाब फर्ष्ट के शाथी देना होगा अगला कोश्चन्स 31 नंबर आपकी स्क्रिन पे रहा 31 नंबर कोश्चन्स क्या कह रहा है मित्रों कह रहा है इसमें से कौन सा एक ऊष्ण वरन है वरन मतलब होता है रंग ऊष्ण मतलब होता है कौन सा गर्म बताओ नीला हारा वैगनी लाल चार दिया गया है इसमें से आपको बताना है कि ऊष्ण रंग कौन सा है नहीं गर्म रंग कौन सा है तो लाल यहाँ पे एकदम गर्म रंग की स्टरणी में आता है सही जबाब लाल के शाद दो यानि डीस दा राइट आंसर लगाओ 32 नंबर कोश्चनस आप कि स्क्रण पे पूछा जा रहा है आपसे भारती चित्रकला का मूल तत्व है नाम दिया गया रेखा है बारती चित्रकला का जो मूल तत्व माना जाता मित्रू वो रेखा परधान है तो सही जबाब रेखा के शाद लगा लो अगला कोश्चनस 33 नंबर आप कि स्क्रण पे ये रहा है पूछा गया कला द्रिश्यमान का पुनूरूत पादन नहीं करती बलकि यहा द्रिश्यमान को बनाती है 34 number questions आपकी स्क्रिन पे शहीद इसमर्ती जुपटना का सिल्पकार है इसकी रचना किसकी है शांको चोधरी की है राम किंकर व्याज की है टीपी राय चोधरी की है फिर धनरास वकत की है सहीद इसमर्ती अच्छी रचना है आप जानते हैं सही दिसम्रती को बनाने का काम प्रक्यात चित्रकार मूर्दिगार देवी प्रशाद राय चोधरी की है सही जबाब भी किशात लगा लो अगले कोश्चन्स प्याज़ाओ 35 नमबर कोश्चन्स आपकी स्क्रिन पे पूछा गया मिंद्रो विंसेंट वान गोग का जन्म कब हुआ था नाम दिया गया 1853 में हुआ 1865 में हुआ volcano वान गोग का जन्म आप से पुछा जरा है अप जानतीन का जन्म 1853 में हुआ है सही जबाब फ़र्स्ट के शाथ लगाओ अगले कोश्चन्स प्याज़ाओ 36 number questions, क्या कह रहा है आपसे, कह रहा है मितरू, किस पत्रिगा का शंबंध उत्तर प्रदेश चे है, नाम दिया गया, कला दीरगा, कला वारता, शंकालीन कला या फिर कला प्रयोशन, पत्रिगा कौन सी है जो उत्तर प्रदेश चे शंबंधी थे, कला वारता आपकी उत्तर प्र से गोहिदी कला से आफिर भरवो कला से रोमन कला का जन्व कहाँ से हुआ है तो रोमन कला कर जन्व कि अगर बात होती है तो ग्रीक cultural the प्रिह 1 इसर्ट इसता राइड सर बनाना अगला questions 38 number आपके स्क्रेंट पे रहा 38 number questions आपसे क्या कहरा है मित्रों कह रहा है यंद्र प्रमापी यंद्र प्रमापी गाउज निमलिकित मैं से क्या होता है नाम दियागया सम्तल छेनी है यंद्र प्रमापी नाम दियागया काश्ट के उतकरणन के लिए अर्धो गोला कार छेनी होती है नाम दियागि अब पत्थर के उत्करणन की निर्मित नुकीली छेनी है या फिर मिट्टी, नर्देशित, यंद्र है यंद्र प्रमापी आप किसे कहते हैं तो यंद्र का प्रमाप कर दे प्रमाप मतलब उत्करणन के साथ अर्धो गोला कार छेनी बनाए दे वो है आपका यंद्र प्रमापी गाउज तो सही जबाब गोज को हो या गाउज को हो सही जबाब बी के साथ लगाओ बी इस तरही टांसर्स बनाओ अगले कोश्चनस पे चलेंगे 39 नंबर कोश्चनस आपकी इस्क्रण पे बनाओ सी इस तरही टांसर्स बाओ अगले कोश्चनस पे आते हैं 40 नंबर कोश्चनस आपकी स्क्रिन पे है पूछा जारा है मित्रों आपसे कि बियत नाम बियत नाम के सैनिको कुश्मरपित वी आकार के काले रंग के ग्रेनाइट के दीवारों वाले असमारक का निर्माण किया नाम दिया गया मायलिव ने किया है जी वेस वाक्ची ने किया है रावर्ड इसमिथन ने किया है और फिर अल्फ्रेड सेल्सी के द्वारा जो है काले रंग की ग्रेनाइट की दीवारों पर वी टाइप का आकार का जो है असमारक बनाया गया तो सही जबाब बनेगा माल लिव के द्वारा किया गया तो माया लिव आंसर्स लगाओ फर्स्ट इस्था राइट आंसर्स बनाओ अगले कोश्चन्स पर आते हैं 41 नमबर कोश्चन्स आपकी स्क्रिंग पर पूछा किया ट्रांस फिग्रेशन ट्रांस फिग्रेशन जो कास्ट पे टिंपरा के दोरा बनाया गया किसका है लिव नार्डो का है पिकाशो का है रैफिल का है या फिर होडलर का है आपको बताना है ट्रांस फिग्रेशन Transfiguration की अगर बात होती है Raffle की बहुत अच्छी रचना है सही जबाब B के साथ लगाना होगा B is the right answers बनाना होगा अगला questions 42 नमबर आपकी स्क्रिन पे रहा Lida और Hans Lida और Hans किसने चितरित किया नाम दिया गया Mone ने बनाया, Picasso ने बनाया, Leonardo ने बनाया आप जानते हैं अच्छी रचनाव में शुमार है सही जबाब B के साथ लगा लो C is the right answers बना लो अगले questions पे आजाओ 43 नमबर questions आपकी स्क्रिन पे ये रहा मैजोन्टिक और ड्राई पोइंट्स में साजा घटक क्या होता है मैजोन्टिक और ड्राई पोइंट्स में कटोरता साजा घटक है शमतलता दोनों में मिलता है मरदुलता दोनों में मिलता है या फिर सुस्कता दोनों में दिखाए देता है मेत्रो मैजोन्टिक और ड्राई पोइंट्स में म्रदुता आपको बच्छे से दिखाए देगी दोनों में शमानता के साथ है कि साजा घटक होगा तो सही जबाब आपको म्रदुता के साथ देना होगा ड्राइ पॉइंट्स में भी और मैंजो टिक में भी तो म्रदुता अंसर्स लगाओ बीज दर आइट अंसर्स बनाओ अगले कोश्चंस प्याजाओ चोवालिश नंबर कोश्चंस आपकी स्क्रिन पे ये रहा फूटी फोर नंबर कोश्चंस कहरा है कला करती बुलू सरकस बुलू सरकस किसने चितरिट की नाम दिया गया जान मीरो ने हेनरी मौतिश ने, पाबलो पिकासो ने या फिर मार्क शागल ने बुलू सरकस की बात होती है किसकी रचना है बुलू सरकस मितरों ये मार्क शागल के द्वार अबनाई गयी है सही जबाब डी के शाथ लगाओ डी इस तरही टांसर्स बनाओ अगले कोस्चन पर आओ फोटी फाइब नमबर कोस्चन शापकी स्क्रिन पर पूछा गया इसमें से कौन सा मगबरा शम्बंधित सासक के जीवन काल के दोरान ही बनाया गया था नाम दिया गया अकबर का मगबरा शिकंद्रा हुमायू का मगबरा दिल्ली नाम दिया गया जहांगीर का मकबरा लाहुर या फिर बाबर का मकबरा कापुल कौन सा मकबरा है जो सम्बंधित सासक की जीवनकाल के दोरान ही बना दिया गया यानि सासक जिंदा था उसके शामने ही बनाया गया तो बाबर का मकबरा कापुल वाला सही जवाब बनेगा D is the right answers हो जाएगा अगला question is 46 number आपके screen पर यह रहा पूछा गया Chandwick क्या थे नाम दिया गया अमेरिकी मूर्दिकार थे Britain के मूर्दिकार थे Sweden के मूर्दिकार थे फिर France के मूर्दिकार थे बिदो चैन्डविक की बात होती है आप जानते हैं चैन्डविक ब्रटेन के मूर्दिकार है तो सही जबाब ब्रटेन लगाना B is the right answers बनाना अगले questions पर आते हैं 47 number questions आपके screen पर यह रहा पूछा गया वर्स 164 हिस्वी में World Crafts Council AISBL के अस्थापना किस ने की World Crafts Council AISBL के अस्थापना 64 में कमला देवी चट्टो पाद ध्याने की हेनरी मूर की है और फिर पाबलो पिकासो की है आपको बताना है 1964 में World Crafts Council AISBL इसको establish करने का काम किस का रहा है तो मितनों कमला देवी चट्टो पाद ध्याय का रहा है सही जबाब आपको B के शाद देना होगा B is the right answers लगा फिर बढ़ते हैं हम लोग 48 number questions की दरब शब्ड रखो अभी मेहनत जारी है वक्त खुद कहेगा आप तेरी बारी है तो वक्त के भरूशे मत बैठना कि हमारा अच्छा वक्त आएगा तब हम तियारी करेंगे उस्षे पहले आपको तैयारी में लग जाना है निरंतर क्रियासील रहना है जब तक आप इमानदारी के साथ काम करते रहेंगे तब तक आपका प्रणाम आपके पच्छ में रहेगा जिस दिन आप इमानदारी से काम करना बंद कर देंगे आपका परिणाम भी आपसे दूर होता चला जाएगा इसलिए इस पे काम करना है मित्रों आईए शिर्ट करते हैं 48 नमर कोश्चन के रहा है लगू चितरकला भारत के कौन से हिस्से में विक्षित हुई नाम दिया गया उत्री, पौर्वी, उत्तर पश्चिम या फिर उत्तर पूरा आप जानते हैं मित्रों लगू चितरकला में जैन, पाल और अफ़रण से सेलियों का भी कास होता है तो जैन वाला जो आपका वील्ट है ये आपका पश्चिम वाले में आता है पश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष क्राफ्ट्स काउंसिल आफ इंडिया की अस्थापना किस ने की नाम दियागे शत्तिस गुजराल ने की किरण गुलजाल ने की कवबल कृष्ण ने की या फिर स्रेमतिक कमला देवी चट्टो पाध्या ने की Crafts Council of India की अस्थापना किस के द्वरा की जाती है तो Crafts Council of India भी जेश्ट आपने देखा है कि कमला देदी चट्टो बाध्धिया के द्वरा किया जाता है तो कमला देदी चट्टो बाध्धिया आपको अंसर्स लगाना होगा D is the right answer बनाना होगा अगले questions पे चलते हैं पचास नंबर questions आपकी स्क्रण पे है पूछ रहा है आपसे कि शापता है दिनमान हिंदी पत्रिका का प्रकाशन कहां से होता था नाम दिया गया लखनौ शे, कोलो काता से, दिल्ली से या फिर मुंबै शे दिनमान हिंदी पत्रिका दिनमान हिंदी पत्रिका की गरबात होती है तो सही जबाब जो है दिल्ली बनता है दिल्ली यानि बीज दराई डांसर्स बनता है सही जबाब बीकिशाथ लगा लो अगले questions पे आजाओ 51 नंबर questions आपकी स्क्रण पे पूछा गया दैतराजा बली के दर्प का दमन करने के लिए बिश्णू ने कौन सा रूप धारण किया था आम दिया गया वामन का रूप राम का रूप, बराह का रूप या फिनर्शिंग का रूप दैतराजा बली के दर्प का दमन करने के लिए बिश्णू ने कौन सा रूप धारण किया तो आप जानते हैं भगवान विश्णू ने वामन का रूप धारण किया तो भगवान वामन की रूप में अउतरित हुए थे सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना अगले कोश्चन्स पर आना 52 नंबर कोश्चन्स आपकी स्क्रण पर ये रहा पूछा जा रहा है मित्रों कि दिलवाड़ा में प्राप्त पांच मंदरों के शमूह निमलिके तमेशे कौन से हैं दिलवाड़ा आप जानते हैं माउं टाबू में हैं पांच मंदरों का शमूह पाया जाता है उसमें से सही जबाब आपको देना है कि बिमल वसाही हैं लूनी वसाही है पित लहर हैं पारसुनात हैं महाविर श्वामी या फिर जगनात हैं बिमल वसाही पित लहर पारसुनात महाविर श्वामी है बिमल वसाही विश्वनात पातहर पारसुनात महाविर श्वामी है फिर बिमल वसाही लूनी वासी पित लहर और पार्शुनात हैं आपको बताना है जहां पर पांच तो इसमें नीचे वाले में तो चार ही दिया गया है यह काड़ दो बाकी में पांच-पांच हैं लेकिन दिलवारा आप जानते हैं माउं टाबू वाला होता है और यहां पर महावीर श्वामी का भी दरश्य दिखाई देता है महावीर श्वामी कई जीगे आपको मिले लेकिन उसके साथ लोना वसाही का भी नाम है तो लूना वसाही का नाम आपको दिखाई देता है लूना वसाही बेमल वसाही और उसके साथ पित लहर पार्शुनात और महावीर स्वामी फर्स्ट के साथ आ रहे हैं तो ए इस दा राइट आंसर लगा लो फिर बढ़ो अगले कोश्चन्स के तरब यह से थोड़ा जटिल को साथिमट होगा सही जबाब केच यंद्बाबू नाइडू वाल जो है आप प्रदेश होगा अच्छाँ आच्छाँ आच्छांगर इके शाहत लगा लो केचनद बाबू पू नाइडू जेललता वाला आंद प्रदेश भी कह सकते हैं आफ आंद प्रदेश था तमिलाडू था जेललता का आरे सबसे महंगे मुख्यमंद्री वर्तमान समय में हैं सब चाहदा प्रपरटी है 500 कुछ करून की है ठीक है दिल्वारा जेन मंद्रों को किस के द्वारा बनवाया गया था नाम दिया गया बिमल साह के द्वारा अशोक के द्वारा चामुंडाराय के द्वारा या फिर कनिश के द्वारा दिल्वारा जेन मंद्रों को किस के द्वारा बनवाया गया तो दिल्वारा का जो जेन मंद्र हम इसने शमर्पित है, नाम दिया गया केलास मंदिर शिव को शमर्पित, महावीर को शमर्पित, बुद्धो को शमर्पित, या फिर आदी नाथ को शमर्पित, जैसे शब्द इलोरा है, इलोरा में केलास मंदिर कौन से नंबर की गुफा है, 16 में नंबर की गुफा, इलोरा कहां पे है महाराष्ट्रा में कहां पर महाराष्ट्रा में महाराष्ट्रा में कहां पर औरंगाबाद में इस्तित है औरंगाबाद में इस्तित है महाराष्ट्र में कित्य गुफ आए 34 गुफ आए कितो धर्मों को शंगं तीनो धर्मों को शंगं जेन पाल अच्छा जेन अरे जेन के साथ ब्रामद दंबर के साथ आपको एक जोड़ना होगा बहुत है तो येलोरा में जो कैलास मंदिर है उसका शंबन भगवान स्यू से है सही जवाब फर्ष्ट के साथ देना होगा A is the right answers लगाना होगा अगला कोश्चन 56 नमबर में तो पूछा जा रहा है दिलवाडा के लूना वसाही मंदिर में आदिनाथ की मूर्ती की आखें किस बहुमोल रत्न धातु से बनी है आदिनाथ की जो मूर्ती है उसमें आखें सोना है, हेरा है, मोती है फिर पनना है, किस से बनी हुई है तो याद रखना हीरा से बनी हुई है हीरा इस तरही टांसर से यानि सी इस तरही टांसर से बैठ रहा है अगला questions 57 नमबर आपकी स्क्रेंट पे रहा क्या पूछ रहा है पूछ रहा है भारत में पाय जाने वाले मध्योगीन मंदिर में शबसे बड़ा सबसे अलंकरत और शबसे अधिक सुरच्छित है केलास मंदिर कंदरिया महाद्यो मंदिर जोगी मारा गुफा या फिर दिलियन म मंदिर आपको बताना है भारत में पाय जाने वाला हो मध्योगीन मंदिरों की बात हो सबसे बड़ा भी हो और सबसे अलंकरत भी हो और सबसे अधिक सुरच्छा भी उश्यप्राप्त हो कौन सी होगी सही जबाब कंदरिया महाद्यो मंदिर होगा सही जबाब बी के साथ विलहन के द्वारा या फिर कलहन के द्वारा चोरपंचाज के आफसे बहुत अच्छी रचना है और विलहन के द्वारा लिखी गई है सही जबाब बी के साथ लगा लेना अगर आपने ये वाली क्लास नहीं देखी है जिसमें हमने कलाकार उनकी रचनाओं के बारे में यान पुष्टक किस ने लिखी अनंदकुमार शवामी, और गूतिका इलोरा में किस संख्या को गुफा के दवार पर देभी गंगा की आकर्ति उतकरण है देबी गंगा 21 नमबर 17 नमबर 16 नमबर या फिर 32 नमबर देबी गंगा की आकरती जो उत्क्रण दिखाई देती है गुफा शंख्या 21 में दिखाई देती है तो सही जबाब फर्स्ट के साथ लगाओ ये इस दा राइट आंसर पर अगले कोस्चन्स पर आओ 61 नमबर कोस्चन्स कहे रहा है संसकृत नाटे सास्तर पर सबसे पुरानी किताब के लेखाग है नाम दिया गया विनोगुप्त काली दाश भारत मुनी है फिर कोई नहीं संस्कृत नाटे सास्त्र पे सबसे पुरानी किताब के लेखक कई बारे में आपको बताना है तो संस्कृत नाटे सास्त्र में भारत मुनी सबसे अच्छे हैं सहीजबाब B के शाद बनाना B is the right answers बनाना 62 number questions के तरफ चलते हैं पूछ लिया गया आपसे जम्बू सेलीकवा 1746 S.B. में निर्मित जम्बू राजा बलवन्त सिंग बाज लिये हुए एक कागज पर टेंपरा माध्य में मनाया गया यह चितर कहां पर रखा है कहां पर सुरच्छी था यह पूछा जा रहा है आपको बताना है कि जम्बू में राजा बलवन्त सिंग बाज लिये हुए है आशादरिश्य कहां पर है तो आशादरिश्य आपको राष्टिय शंग्रहले नई दिल्ली में देखने को मिलेगा सही जबाब जो है वो B के साथ बनेगा तो राष्टिय शंग्रहले नई दिल्ली आंसर्स लगाओ B इस दा राइट आंसर्स बनाओ अगले कोर्शन्स पे चलते हैं 63 नंबर कोर्शन्स आपकी स्क्रिंट पर इरा पूछा गया गीदु गोविंद गीदु गोविंद की रचनाकार है गीदु गोविंद की रचनाकार कोन है मित्रों 63 का राइट आंसर्स क्या होगा जैदेव होगे तो सही जबाब जैदेव के साथ दू सी इस दा राइट आंसर्स बनाओ फिर बढ़ते हैं हम लोग अगले कोर्शन्स की तराफ 64 नंबर कोश्चन्स आपकी स्क्रिंट पर यह रहा 64 नंबर कोश्चन्स के रहा है कांगला सैली का प्रसेद चितर रांग हिंडोला रांग हिंडोला की रागनी वशंती ये भारती संगीत प्याधारित स्वरावली कहां सुरच्छी थे आपको बताना है राग हंडोला की रागनी वशंती राष्टे संग्राले नई दिल्ली में शुरचे थे म्यूजिय फाफ फाइन आर्ट बोस्टन में सुन रही थे ब्रटे संग्राले लंडन में है फिर भारत कलाबों वारानसी में कांगणा सैली की रचणा हो राग हंडोला रागनी वशंती की बात होती हो कहाँ पर रखा मिलेगाart को जितना सब्सक्राइब कहा दिए कि अगले कुरुश्चन से आते हैं 65 नंबर कुरुशंच आप की स्कृण पर पूछा जा रहा है आप से कि पारंपरीक रूपषे पांडों की किले के रूप में प्रसिद्य दिल्रिक अव्वा किला, जो उसी टिले पर इस्तित है जहाँ पुछा गया पुराना किला, लाल किला, किला राय पित्थोरा या फिर तुगलुकाबाद किला, मित्रो पांडो काल का हो, प्रशिद धिल्ली परिष्थित हो, इंद प्रस्त के पास हो, सही जबाब क्या बनेगा, सही जबाब पुराना किला बनेगा, पुराना किला यानि फर नाम दिया गिया मुंबई में, हैदराबाद में, दिल्ली में या फिर पूंडे में आपको बताना है भारतिय फिल्म और टेलिवीजन संस्थान जो और 260 में इस्टब्लिस होता है उसके अस्थापना कहां पर होती है तो पूरे में होती है पूरे महराश्टरा सही जबाब डे के साथ लगाओ, अगले कोश्चन्स पर आते है 67 नमर कोश्चन्स आप से पूछ रहा है मित्रों कि भारत की किस एतिहासिक इमारत को 2018 में यूनेश्को की विश्व धरोहर सूची में दर्ज किया गया नाम दिया गया विक्टोरिया एन आर्ट डेको इंसेविलेंस मुंबई, थाने रेलेवे स्टेशन मुंबई, जंतर मंतर नई दिली या फिर कमल मंदर नई दिली आपको बताना है 2018 में यूनेश्को नेश्य अपनी विरासत अस्थल के रूप में सामिल कर लिया हो तो मुंबई का अस्थल है विक्टोरियन तथा आर्ट डेको इंसेविल्स मुंबई जैसा अंसर्स बनेगा सही जबाब फ़र्ष्ट के शाथ आएगा A is the right answer अगला कोश्चन 68 नंबर आपकी स्क्रिंट पर ये रहा पूछा जरा है भारत में द्रिश्चे कलाओं के शेतरे में वह सीर से सांस्कृतिक संस्था जिसका सारा खर्चा जो है शांस्कृति मंदराले उठाता हो नाम होगा आर हेटेज ललित कला एकदमी हिंद्रा गांधी राष्ट एकला के अंदर या फिर शेतरे सांस्कृतिक संस्था है सारा खर्च संस्कृति मंदराले उठाता है नाम क्या होगा ललित कला एकदमी ललित कला एकदमी तो सही जबाब बी के साथ लगा लो बी इस तर वाराण सी में कोशाम भी में फिर प्रयाग राज में तो कबीर महत्सों वहीं मनाया जाएगा जहांके नाम पर आपको जिला दिखाई दे रहा है तो शंत कबीर नगर आंसर्स लगाओ फर्स्ट हिस्था राइट आंसर्स पनाओ अगले कोश्चन्स पर चलते हैं सतर नंबर को अपना है दिल ही में है तो सही जबाब बी के साथ बनेगा बी इस दा राइट आंसर्स होगा अगला कोश्चन्स सेवेंटी वन नंबर आपकी स्क्रिन पे रहा पूछा गया अंतराष्टिय त्रनाले इंडिया यानि त्रवार्षिक भारत में आयोजित होने वाली शंस था ह संगीत नाटक अकडमी ललतिकला अकडमी शाहित अकडमी आये फिर आल इंडिया फाना अट क्राफ्ट सोसाइटी त्रनाले वार्षिक गर बात होते हैं ललतिकला अकडमी आंसर्स लगाओ भी इस धराइट आंसर्स पर आगले कोश्चन्स पे आजाओ 72 नूमर कोश्चन्स पूचा गयमेत्रो, भारतीय पुरात तो सर बेच्चन विवाग की अस्थापना की गई 1861 में, 3947 में,opot एफर 2940 में भारतीय पुरात तो सर बेच्चन विवाग की screws की गई तो सही जबाब बनता है, 1861 में की गई तो सही जबाब first के शाथ लगाओ is the right answers बनाओ अगले questions पर आजाओ 73 number questions आपकी screen पर है पूछा जारा है बिख्यात नौसास्त्रे चित्रकला oath half हो राथी oath half हो राथी oath half हो राथी जो 1784 की है किसके द्वारा बनाई गई नाम एक ग्रेस का दिया गया जोसेफ मेरी विथ का दिया गया राफेल का दिया गया और डेविट का भी दिया गया oath half हो राथी oath half हो राथी oath half हो राथी कि एगर बात हो डेविट सही जवाब बनाना डे इस दा right answers लगाना अगला question 74 number आपकी screen पर ये रहा मित्रों बहुत अच्छी रचना पूछी जारा है ये शुजाता और बुद्ध ये सुजाता और बुद्ध किसका चितर है आउनी बाबू, ननलाल बोष, असित कुमार हालदार, चितिनार, मजुमदार आपको अंसास देना है शाटिक आप जानते हैं सुजाता और बुद्ध होने की रचना है जिन्होंने बंगाल सेले इस्टेबलिस की हो जिन्होंने शडांग पे ब्याख्या दी हो शडांग पे वनईश्व एककाईस में ब्याख्या दी हो नाम क्या होता है? आउनी बाबू होता है आउनी इनना टेगुर के साथ हांसस लगाओ अगले कोस्चन्स पे आजाओ अगला कोस्चन्स 75 नंबर आप की स्क्रिंट पे ये रहा पूछा गया मित्रो नई दिल्ली में इस्थित राष्टिय पुलिस असमारक को किसने डिजाइन किया? नाम दिया गिया रामभी शुतार अद्वयत गाय नायक गाड़नायक विवान विहरीदाश या फिर सांको चोधरी आप जानते हैं राष्टिय पुलिस असमारक जो है नई दिल्ली में इस्थित है और उसको जो डिजाइन करने का काम है अद्वयत गाड़नायक का है तो सही जबाब अद्वयत गाड़नायक बनेंगे यानि B is the right answers बनेंगे अगले कोश्चन पर आते हैं अगला कोश्चन 76 नंबर है पूछा जारा है लखनो कालेज़ा फार्ट सेंड क्राफ की अस्थापना कब हुई कब मतलब सन पूछा जारा है 1911, 1924, 1925, 1910 आप जानते हैं लखनो वार्ट कालेज़ के पहले भारते प्रेंसपल 1925 में बनते हैं तो अस्थापना कब होगी अस्थापना जो है 1911 में होगी तो सही जवाब फर्ष्ट के साथ बनेगा A is the right answers बनेगा अगला कोश्चन 77 नंबर आपकी स्क्रिंग पे पूछा जरा है भारत में कैलेंडर कला का जनम दाता है कैलेंडर कला का जनम दाता रवी वर्मा है वो पेन कखकर है में फोशन है और फिर विमान सुन्दर में कैलेंडर कला के जनम दाता की रूप में कौन जाने जाते हैं जिन्होंने हर घर में कैलेंडर पहुंचा दिया हर घर में देवी देवताओं को पहुंचा दिया आप जानते होंगे ज्यादा तर घरों में देवी देवताओं के जो दरश्य दिखाई देते हैं रवी वर्मा के हैं कलेंडर के मात्रमों से हर घर में इन्होंने पहुंँचा है तो सही जब आप फर्स्ट के साथ लगाओ अगले कोश्चन्स पर आते हैं 78 नम्बर कोश्चन्स आपकी स्क्रिंट पर यह रहा 78 नम्बर कोश्चन्स के रहा वनस्तली बिद्ध्य पेट में बिद्ध्य चित्र बारात और उसके साथ नेपाली बुद्ध की यात्रा किसे ने बनाए नाम दिया गया बिनौत बिहारी मुखर जी ने बनाए देव की नंदन शर्मा ने बनाए क्रपाल सिंग से खावत के हैं और रंगोवाल विजय वर के के हैं वान असली बिद्ध्य पेट में बरात और नेपाली बुद्ध की यात्रा जैसी रचना किसके द्वारा मैंटेंड की जाती है तो मैंटेंड की जाती है बिनौत बिहारी मुखर जी के द्वारा बिनौत बिहारी मुखर जी सही जबाब बनेंगे फर्स्ट हिस्दा राइट तो एक एसाथ अंसस लगाओ फिर हम लोग बढ़ते हैं अगले कोर्षांस की तरफ 79 नंबर कोर्षांस आप की स्क्रिंग पर यह रहा 79 नंबर कोर्षांस कह रहा है मित्रों चित्रदर्शन चित्रदर्शन पुस्तक की लेखक कोन है श्याम भी हरिया ग्रवाल का नाम है डीपी धुलिया का नाम है बद्रिनाथ हर्या का नाम है शुकविर संग्स अंगल का नाम भी चित्रदर्शन के लिए दिया गया चित्रदर्शन जो पुस्तक है मित्रों ये पुस्तक है डीपी धुलिया की तो सही जबाब डीपी धुलिया लगाओ वी इजदा राइट आंसर्स बनाओ अगले कोश्चन्स पर आते हैं असी नंबर कोश्चन्स आप जिसके पर यह रहा पूछा गया ललित कला अकेदमी के पहले चेर्मेन यानि अध्यच चुने गए है ललित कला अकेदमी के पहले चेर्मेन यानि पहले ध्यच कौन तो देवी प्रशाद राइट आंसर्स लगाना होगा अगला कोश्चन्स 81 नंबर आपकी स्क्रिन पर यह रहा पूछा जा रहा है देश में कला का सरबोची सम्मान कौन सा है रतन सदस्यता है कला रतन है कला भोशन है या फिर कला सिरू मड़ी इसमें जो कला का सबसे बड़ा वाला सम्मान होता है सरबोची सम्मान होता है वो कला रतन होता है छो रतन सदस्यता लगाना रतन सदस्यता रतन सदसिता, first is the right answers बनाना, अगले questions पर आते हैं, 82 नंबर questions आपकी स्क्रिन पर ये रहा, पूछा गया, बिख्याच चितर शिव की मुखाकरती, शिव की मुखाकरती जो कैनवास पर तेली रंग के द्वारा बनाई गए, इसके चितरकार कोन है, नाम ननलाल बूश का है, ना आद मुझूंदार का और रामकेंकर वैच का भी नाम दिया गया, शिव की मुखाकरती, शिव की मुखाकरती के लिए आप जानते हैं, भावेशन सान्याल का नाम आता है, तो सही जबाब शी के शाद बनेगा, सी इस्दा, राई टांसस होगा, अगला questions, 83 नंबर आपकी स्क अधरकार भी रहें, तो महावेवी देवी वर्मा का नाम भी हमने सुना है, अमरता राई का भी नाम सुना है, जगदेश गुत्ता का भी नाम सुना, इसलिए सही जबाब, डे के साथ लगा, डे इस दराई टांसस बना, अगले questions पर आते हैं, 84 नंबर questions आपकी स्क्रिन पर इसलिए रहा, 84 नंबर questions कह रहा है, कोलो काता में, इंडरस्टियल आर्ट सोसाइटी, कोलो काता में, इंडरस्टियल आर्ट सोसाइटी के स्थापना कब होती है, नाम 1851 का है, 1885 का है, 1865 और 1895 का नाम दिया गया है, इंडरस्टियल आर्ट सोसाइटी के अगर बात करते हैं, आपके कोलोकाता में इस्टब्लिस होता है 1851 यानी अठारव सोग के क्या उन में इस्टब्लिस होता है सही जबाब फरस्ट के साथ लगाओ अगले कोस्टनस पर आ जाओ 85 नंबर कोस्टनस कह रहा है मितरों कि बंगाल सहली का प्रारम हो वर्स माना जाता है नाम दिया में आपको नईशो पांच भी देखने को मिल जाएगा तो सहीज बाब नईशो तीन लगा लो फॉस्ट इस राइट अंसर बना लो अगले कोश्चन्स पर आजाओ अपको बताना है देविका रानी से किसका का जो है साधी हुआ है वो देविका रानी से हुआ है इस राइट अंसर बनाना अगले कोश्चन्स पर चलाएंगे एड़े सेवन नंबर कोश्चन्स आपको बताना होगा कहा है इस ते तो बैंगलूर आंसर बनेगा भी इस राइट अंसर देना अगले कोश्चन्स अठासी नंबर आफके स्क्लिक पर एग रहा 88 नंबर कोश्चन्स के राए राइगे राम चंदर की गंगा उतरन है राम चंदर का गंगा उतरन किसन की चित्रित किया नाम दिया गया, अब्दुल रह्मान चुगतेई ने बनाया है, राम गोफाल विजेवर्गी ने बनाया, महादेव विश्वनात धुरंदर के दोरा बनाया गया, या फिर लोगपाल सिंग के दोरा राम चंदर का गंगा उतरन बनाया गया, तो राम चंदर का गंगा उतरन ब प्रशिद्ध था, नाम चित्रकार है, स्थापत्य विद्ध है, भेत्य चित्रकार है, वास्तु सिल्पी, जियोत्तों की बात होती है कि इस रूप में फेमस है, तो सही जबाब भेत्य चित्रकार है, सही जबाब दिवाल वाला चित्रकार है, तो सही जबाब शी के साथ पंचमणी गुफा के चितर कौन से प्रदेश के हैं प्रदेश का नाम मद्ध प्रदेश होगा मामा की नगरी मद्ध प्रदेश मद्ध प्रदेश वहीं जहां पे कौन सी गुफा है बागो गुफा इस्तित है आप जानते हैं तो सही जब आप फर्स्ट के शाहत लगाओ अग और नाथ से गायल सुर का जो द्रिश्य है मित्रों यह यूपी से मिलता है यूपी का एक वेल्ट जिसका नाम मरजापूर तो सही जबाब फर्स्ट के साथ लगाओ यह इस तरह आई टांसर बनाओ अगले कोश्चन्स पर आएंगे 92 नंबर कोश्चन्स आपकी स्क्रिन पर अगले कोश्चन्स पर तलते है 93 नंबर कोश्चन्स आपकी स्क्रिन पर यह रहा पूछ लिया गया विभाजन में सामंजस से बनाने के लिए क्या वश्यक है नाम दिया गया अनवश्यक तत्तों से बचने के लिए उचित बनाड का उपयोग रंगों के स्वरों की भिनता य और सोनों की भिनता भी दरसानी होगी उचित बनाड भी उपयोग करना होगा अनवश्यक तत्तों से भी वचना होगा यानि सही जबाब यह सभी बनेगा तो डीज तराइट आंसर लगाना होगा अगले कोश्चन्स पर चलते है 94 नंबर कोश्चन्स आप कि स्क्रिन पर यह पूछा गया मित्रों शिंधु घाटी से प्राप्त जो मोहरे हैं वो बनी है नाम दिया गया मिट्टी के हैं लकड़ी के हैं सेमें प्रस्तर के हैं शिंधु घाटी से प्राप्त मोहरे बनी हुई है तो शिंधु घाटी से जो प्राप्त मोहरे हैं वो बनी हुई है किसकी मि गोश्चंस आता है 95 नमबर आप से पूछ रहा है अजंता गुफ़ा कि खूज कब होती है अजंता गुफ़ा कब खूजी जाती है 1850 का नाम है 1819 का नाम है इस इस अठारा का नाम है अजन्ता गुफा की अगर बात होती है ठारा उन्य इसको जाए जाता है जबकि अगर बाग गुफा की बात होती तो ठारा ठारा आपका अंसस बनता ठेक है तो सही जबाब भी के साथ लगा लो अगले questions पर आते है कंपनी सली के चुद्रों में कौन से प्रकार के विषे ज़ादा आपको दिखाए देते हैं तो विषे आपके हैं जन मानस वाले विषे तो सही जबाब बी के साथ लगाओ मित्रों बी इस तरा आई टांसस बनाओ अगले questions पर बढ़ेंगे 97 number questions होगा 97 number questions के रहा है मान्डू मान्डू इसके लिए प्रशिद्ध है नाम दिया गया जन चितरकारी के लिए बौध लगू चितरकारी के लिए बौध अभित्य चितरकारी के लिए या फिर इतिहास पोर्व चितरकारी के लिए मान्डू जाना जाता है मांडू के अगर बात होती है तो जैने चितरकारी इसका सही जबाब बनता है कौनसा जैने चितरकारी तो सही जबाब फर्स्ट के शाहत लगाना A is the right answers बनाना अगला questions 98 नमबर आपके screen पर ये रहा पोचा क्या आप सिमित्रो उस पास्चातिकला समिच्छा का नाम बताई है जिसने अपने लेखों के माद्यम से अजनता भित्य चितरों की बिराट सौंदरे को सराहा नाम दिया गया अरनिस्ट विंफिल्ड हेवले नाम दिया गया डबलू जी आर्चर नाम हरवर्ट रिट का है नाम जो है मिल्डरेट आर्चर का भी दिया गया पास्चातिकला समिच्छा का नाम बताना है जिसने अपने लेखों के माद्यम से अजनता भित्यों की बिराट सौंदरे को सराहा है यंदि थोड़े से अजनता फित्य रजनाओं को अपने लेख में थोड़ा अच्छे से लिख दिया है बताया है अच्छा है तो आप जानते हैं कि उसका लाकार का नाम होगा अरनेस्ट विन्फिल्ड हैविल तो सही जबाब जो है हैविल के साथ लगाओ या हैवले के साथ लगाओ बीस ता नहीं एस ता राई डानस बनाओ अगले कुस्टेंस पर चलते हैं 99 नंबर कुस्टेंस आप की स्क्रिंट पर ये रहा 99 नंबर प्रस्म कहे रहा है पाल सेली पाल सेली के सनरच्छा को न थे नाम दिया गया चालू कि शासक पाल सासक शुंग शासक या फिर चोल सासक पाल साली के सनरचन की रूप में आवकर कोई जाना जाता है तो आप जानते हैं पाल पाल मतलब पाल सासक तो पाल वंस यानी बंगाल वाला वंस बंगाल वाला और जहां पे कौन सा धर्म तो आप जा शांग एंड एसकलप्टर शांग एसकलप्टर नामसे प्रकाशित होये नाम दिया गया शोगो धुकता, मदनलाल, रानी उशा हुजा या फिर रूबिड डेविड तो आपको बताना है शांग और इसक्लेप्टर नामशे कभी तनाएं भी लिखी हो सहीज बाब क्या बनेगा सहीज बाब उशा रानी हुजा का नाम बनेगा सहीज बाब आपको B के शाद देना होगा B इस्ता, राइट आंसर आप जानते हैं 125 कोश्चन्स का सेट होता है TGTR में जो UP वाला है बाकि अन्य राज्यों में अधर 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 वेकेंसियां तो अधर अधर टाइप के पेपर भी आते हैं आप KBS देखे होंगे KBS में आपको केंद्रे विद्याले शंगठन में आपको 100 कोश्चन्स देखने को मिलता है शभी का अलगा क्राइट एरिया है ठीक है UP वाले में 125 कोश्चन्स आते हैं आप सब जानते हैं 101 नंबर कोश्चन्स राज ललित कला अकेदमी लखनो के पर्थम अध्यच थे नाम दिया गया शंपुर्णा नंद मिस्ट राजन नहरू के एस्कूल करनी राधा कमल मुखर जी आपको बताना है राज जी का जो ललित कला अकेदमी रहा है इसके पहले अध्यच की बात होती है पर्थम अध्यच की और आप जानते हैं डाक्टर संपुर्णा नंद के नाम से कई कालेच कई काम चले है शंपुर्णा नंद जी ललित कला अकेदमी के पहले अध्यच रहा है उद्धर प्रदेश वाले की तो फर्स्ट इस दर आई टांसर्स लगाओ अगले कोश्चन पर आते हैं यूपी की परिच्छा है तो यूपी से जुड़ा हुआ डाटा पूछा जाएगा आपको यूपी से जुड़ा हुआ डाटा बहुत जल्द हम आपको कंप्लेट कराएंगे जिसको लोग करेंट अफेर्स का नाम देते हैं हम करेंट अफेर्स नहीं कहते हैं मुझे बिविध ही कहते हैं चितरकार बिविध के नाम से हम देखते हैं क्योंकि यहां पर करेंट अफेर्स का कोई प्राउधान ही नहीं एक सुदोनमर कॉश्चन निमलिकित में से किस के दोरान चितरकारी तकनीकी में टेक्स्चर, टेक्स्चर यानि आलेक है और कोलाज का समावेश किया गया, नाम दिया गया थिया थार्थवाद, या थार्थवाद या फिर घनवाद, टेक्स्चर का समावेश किया जाता है, टेक्स्चर का जो समावेश है मित्रों गनवाद में किया जाता है, और भारत के पह आफ सिवा किस ने लिखती है नाम दिया गया एच गुरूमबिच के दोरा लेखी गई आर कलिंग वूड ने लेखी है इस्टेला कैमरिस की है फिर रूडॉल्फ आरेन हेम की है प्रिंसे जाफ सिवा जैसे रचना किस के दोरा लेखी जाती है तो आप जानते हैं इस्टेला कैमरिस ने लिखी है बहुत अच्छी रचना है इस्टेला कैमरिस की सही जबाब जो है सही के साथ लगाओ इस्टेला कैमरिस वही जो बदामी गुफा को वही है इस्टेला कैमरिस कौन सी गुफा बादामी गुफा बादामी गुफा जो आपके कहां पे है? करनाटका में पाई जाती है ना हम बिल्कुल सही जबापाई बादापी या फिर बादाइद प्रोमिश का नाम होता है टुटल चार गुफा है बादामी पाई जाती है तीन का धर्म जो है हिंदू से होता है एक कदर्म आपका जैन से होता है इसमें लोग बहुत अच्छी पुस्तक है प्रिंसेस आफ सिवा सही जब आप सी के साथ लगा लो अगले कोश्चन्स पर आते हैं 104 नंबर कोश्चन्स मित्रों इमानदारी के साथ अगर आप मेहनत करते हैं तो सेलेक्षन आपके पच्छ में आएगा उसमें कोई डाउट्स नहीं है रिजल्ट आपके ही पच्छ में आएगा और अगर केवल दिखावा करते हैं तो दिखावा में समय व्यर्थ होता है और कुछ नहीं होता है इसलिए मैं कहता हूँ अगर इमांदारी से मेहनत किये हैं तो आकास भी आपका होगा उसमें कोई डाउट्स नहीं एक सुचार नमर कोश्चन के रहा है गगने नाट्टेगुर की परशिद्ध दरश्या करती पूर्ण पुश्पित गुलमोहर ब्रिच्छ पूचा गया जगमक जगमक दीब जले जगमक जगमक दीब जले के चितरकार कोन नामदीया गया कालिदास को हूसल है फरडनिंन मुखर जी है रभी-शंकर رावल है या फिर ब्रजमोहन जिन्ना आपको बतना है जगमक जगमक दीब जिले जगमक जगमक दीब दीब जले ब्रजमोहन जिन्ना की जो है रचना है सहीज बाबटी के साथ लगाओ अगले कोर्शन्स पे आते हैं 106 नंबर कोर्शन्स आप की स्क्रिंट पे ये रहा पूछा गया किस चितरकार ने रामायड महाभारत जैसे महाकाब्यों पे चितर संखलाएं तयार के आपको उतना है रामायड और महाभारत पे स्रंखलाएं तयार करने का काम किशका रहा है तो आप जानते हैं कि एक प्रक्षात कोन रहे हैं चितरकार रहे हैं जिन्होंने 12 फिल्में बनाई हूं जिनकी सबसे अच्छी रचना आप जानते हैं कि रचनाएं बहुत सारी बनाई इन्होंने कहा कि हम घोने बेशते हैं फिल्में बनाते हैं तो घोने इनकी रचना है घोने इनकी रचना है नीली रात इनकी रचना है नाम दिया कि गोथिक काल का, मध्यूगिन काल का, प्रारमभिक पुनर जागरन काल का या फिर रुखोकू अवधिका तो पियरा डेला फ्रैंसिसका की एगर बात हो तो यह प्रारमभिक पुनर जागरन काल का चितरकार रहा है सही जबाब आपको B के साथ देना होगा B इस्ता right answers लगाना होगा अगला questions 108 नमबर आपकी स्क्रिन पे पूछा गया चारह गाह की एक साम चारह गाह की एक साम जो कैनवास पे तेली रंग से बनाई गई किसका चित्र है? वान गॉग ने बनाया, रामकुमान ने बनाया, भावेशन सान्याल ने बनाया फिर राणवी रशिंग विष्ट की है चारह गाह की एक साम चारह गाह की एक साम अच्छे रचनाव में शुमार है भावेशन सान्याल की है तो सही जवाब B के साथ देना, अगले कोफशन सान्याल ने बनाया, तूती नामा यह तैली रचना है, किसने बनाई तूती नामा, ए रामचंदरन की है, अकबर पदमशी की है, गोपी गसवानी की है, या फिर मगवल फिदा हुशन की है तूती नामा की बात होती है मित्रों, अच्छी रचनाव में शुमार है, ए रामचंदरन की है, सही जवाब फर्ष्ट के साथ लगा लो, अगले कोफशन से चलेंगे, 110 नमबर कोफशन से आपकी स्क्रिन पर यह रहा पूछा गया, जर्मन पत्रिका दा इस्टार्म, दा इस्टार्म में किस आश्ट्रियाई कलाकार ने अभिव्यक्तिवादी कला प्रतरशनी की थी, नाम दिया गया फ्रांज मार्क, एडवर्ड मुंक, मैक्स व्रेकमेन, या फिर ओशकर कोफशका, आपको बतना इस्टार्म ता इस्टार्म कि एगर बात करते हैं, ओशकर कोकास्का जैसी अच्छी रचनाय है, सही जबाब ओशकर कोकास्का को लगाओ इस्टार्म के लिए, सही जबाब डी के साथ बनाओ, डीजदा राई डाउन, अगले कोशन्स पिबढ़ते हैं, 111 नंबर कोशन्स आप कि स्क्रि पे रहा पूछा गया मित्रों निमलिखित में शिवह हंगेरियन भारतिय चिद्रकार जिसने बीशवई शदी के सुरुवात में सबसे बड़ी अवांत गारडन महिला कलाकार होने का और एक आधुनिक भारतिय कला में अग्रणी रहने को कहा गया है अब शब्द यहां दिया गया हंगेरियन भारतिय तो हंगेरियन मतलब जिसका हंगरी में जिनम हुआ हूँ हंगरी की तो अमरता से रगल सही जब आप डीके साथ लगाओ अगले कोश्चन्स पर आजाओ 112 नमर कोश्चन्स आपकी स्क्रिन पे पूछा गया Pointing Man Pointing Man ये कासी रचना है किसकी मूरती है इंदरी मूर ने बनाई मिलोल ने बनाई जियो कोटिमी ने बनाई या फिर मेरीनो मारनी निके द्वारा जो है Pointing Man को बनाया गया Pointing Man के अगर बात करते हैं जियो कोटिमेनी की रचना है सहीजबाब B के साथ लगाना होगा B इस था राई डांसर अगला कोट्शन 113 नंबर आपकी स्क्रिन पे पूछा जा रहा है मित्रू आप से कि रचना कला प्रवाह ये मासिक पत्रिका है कहां से चलती है अगला कोट्शन 114 नंबर आपकी स्क्रिन पे रहा पूछा गया पी टी रेड़ी कहां के कलाकार है नाम दिया गया हैदराबाद, लखनो, दिल्ली और कोलोकाता पी टी रेड़ी की बात होती है सहीजबाव हैदरापाद यानि निजाम वाला सहर तो सहीजबाव फर्ष्ट के साथ बनते है अगला कोट्शन 114 नंबर पूछा गया किसे चितरकार ने फिल्म प्रेम सन्यास में राजा सुदोधन की भूम का निभाई है कौन सा चितरकार है जो राजा सुदोधन की भूम का प्रेम सन्यास वाली फिर्म में निभाता है नाम दिया गया बीशी शानियाल सारदा उकील एमेफ उशेन जतिन दास आप जानते हैं कि बढ़ियां वाला है और एक अच्छा कलाकार के रूप में राजा सुदोधन की भूम का तो सारदा चरण उकील निभाई सहीज बाब बी के शाथ लगाना होगा अगले कोश्चन्ष पर आते हैं 116 नंबर कोश्चन्ष आप की स्क्रिंट पर ये रहा पूछा गया किस सासक क्या धिन कांगला सली अपनी शौंदर बोधकला करती हो के कारण चरम सीमा पर पहुंचती है कौन सासक होता है शामन सिंग, संसारचन, राजा वाडियार या फिर करपाल पाल आप जानते हैं कि कांगला सली चरमोधकर्ष पर किसके सासन कल में पहुंचती है तो संसारचन के है तो सही जबाब आफकोश शीकेशाद देना होगा अगला कोश्चन्स एक सो सत्तरह नंबर आफ की स्क्रिंट पर ये रहा कोश्चन्स थोड़ा सा जटिल है भांसा केवल जटिल है और कुछ नहीं कोश्चन्स कहरा है नेमलेकित में से राष्टि आदोनी कला संगराल है नहीं दिल्ले में बिधाई दाइद तो किसके लिए है थारो सो पचास हिसवी के बाद आदोनी कला करतियों को प्राप्त करना उसका परिच्छन करना नहीं अस्थाई प्रदर्शनियों के लिए वीथिका का संगठन और रख रखाओ उसका विकास करना नहीं मात्र अपने परिशर में ही नहीं बलकि देश के आने भागों में भी वीदेश के प्रदर्शनियों को नहीं नहीं है ऐसा भी नहीं है इसका जो सही अच्छा क्या नहीं है अरे बाबू जब इसकी Estabilization की बात होगी तो ये अपने परिस्थर ही नहीं बलकि देश के आन्ने भागों की बिदेशों की प्रदर्शनियों को भी आयूजित कराएगा अस्थाए प्रदर्शनियों की बीथिकाओं की संगठन का रख रखाओ भी करेगा और उसके साथ जो है ठारो सुपचास से ले करके आधुनिक कलाकरतियों को प्राप्त करना उसका परिरच्छन करने का काम भी नई दिले की राष्टिया आधुनिक कला संगराले का है तो सहीज बाब क्य जबाब जो है बी के साथ लगाना देवनागरी लेपी में हस्ताक्षर करता था अगला कोश्चन्स 119 नमबर पूछा किया दीदार गंज का याच्छी जो दूसरी सदी की बढ़ियां वाली निर्मित मानी जाती है रचना पालिश युक्त प्रस्तर प्रत्मा है कि संगराले में है अलाहबार संगराले प्रियागराज में है बिहार संगराले पतना में है पतना संगराले पतना है फिर भारतिय संगराले को लोग आता है देदार जंकी आच्छी मूर्थी आपसे बताना है कहां पे है तो बिहार संग्राले पटना में है सहीज बाब बीकेशाद बनेगा अगला कोश्चंस 120 नमबर आपकी स्क्रिंग पे रहा पूछा गया अलाहाबाद कला भारती नमक शंस्था के स्थापना जो 1928 में होती है किसने की थी छेतीन बाबू, शेलेन बाबू, सुखविंदर सिंग्स शिंगल या फिर साम बिहारी अगरवाल आपको बदना है कला भारती 1929 में किसने इस्टेबलिस किया तो सही जबाब सुखविंदर सिंग्स शिंगल बनते हैं सी इस्था राइट आंसास बनता है अगले कोश्चंस पर आते हैं अगला कोश्चंस आप किसक्रिंट पर यह रहा 121 नमबर क्या पूछ रहा है 111 नमबर कराई जब हम पिगिमेंट्स या प्रियोक का रंग मिलाते हैं तो इसकी पदती इस्ट्रेक के वेटिव कलर मेथड होती है कलास से सुरू होती है और स्वेट पर समापत होती है स्वेट नहीं इस्ट्रेक कलर मेथड लगाओ फर्स्टिस दा राइट आंसास बनो अगले कोश्चंस पर आते हैं 122 नमबर पूछा जा रहा है कैलीग्राफी समंदित है, ड्राइंग से, लेखन से, पेंटिंग से, फिर एचिंग से, कैलीग्राफी की एक बात होती है, तो लेखन से समंदित हो जाता है, कैलीग्राफी, C is Dried answers लगाओ, 123 पे आज़ाओ, पूछ लिया गया, खर बुजिया गुम्मत, खर बुजिया गुम् कह रहा है, ड्रवन सेली के मंद्रों को काल होता है, पलो काल, चॉल काल, पांडे काल, खुषाण काल, द्रवन मंद्र कि एक बात होती है, कुषाण काल आंसर बनता है, ड्षाप रहीट आंसर, अच्छा, ड् ended right आंसर, अच्छा सही बिकल्ब में आपको लगाना है इसका कलमा अनुशार आपको सही काल में आपको बिठाना है कि सबसे पहले कौन सा आता है द्रबन सेली में द्रबन सेली की मंदर में सबसे पहले कौन सा आता है ये आपको बताना है तो मित्रों दरबेन सेली के अगर बात हो, चारों में हम बताते हैं कियसे लगाना होगा, दरबेन सेली, दरबेन सेली में आप जब लगाएंगे, सबसे पहले पल्लोकला लगाएंगे, सबसे नंबर एक पे रखना, पल्लोकल, 600-900 इस भी हो गया, उसके बाद आप क्या तो दूसरे नमबर पे इसे लगाना और जो आपका तीसरे नमबर होगा वो पांडेकाल होगा तो 1150 से 1350 तो तीसरे नमबर पे इसे लगा ले ना सही जवाब आपका ABC होगा ABC मतलब कौन सा डी आंसर से हुगा ए बी सी तो डी आंसर लगाओ अगले questions पर आजाओ 125 नमर last question से कहरा है गुस्ताव कुर्बे का जन्म कहा हुआ इंगलेंड, हालेंड, ग्रीस और फ्रांस का नाम दिया गया गुस्ताव कुर्बे के बारे में पूछा जा रहा है आप जानते हैं इनका जन्म जो है फ्रांस में हुआ है तो सही जबाब जो है डी के साथ बनेगा डी इस तरा इट आंसर लगाओ अब आप लोग वबराल बताओ कि आपके इस 125 questions के सेट में कितने questions सही गए है कमने मादम से जरू शापिएगा चैनल पे नए है तो चैनल को सबस्क्राइब करिएगा विल आइकन प्रेस करिएगा जिससे मोडिफिकेशन आपको टाइम से मिले और आप चैनल का भर पूरल आप टाइम से ले सके मेलते हैं सुड़ में तब तक के लिए दिल से सलुट जैहिंद